DVC द्वारा 14 से 15 घंटे की लोड शेडिंग से 7 जिलों में बिजली की समस्या गंभीर बनी हुई थी इसके बाद राज्य सरकार और DVC के अधिकारियों के बीच बैठक हुई इसमें ये तै किया गया कि सरकार DVC का जो भी बकाया है उसे देने पर विचार करेगी यका कहके कि आप हम लोग जो बिजली काट रहे हैं उसको मुक्त कर दिज तू भी अगरी कर गया हैं कि हम बिजली मुक्त कर देंगे हम लोग को जो पईसा बकाया है उस पर आप लोग ध्यान दिजिए हमने कहा कि हम लोग का मंगलवार का केबनेट का बठक है मन्यमुक मंत्री जिसे अउगत करा गए और केबनेट निरने लेंगे आखे डिवी सी पैसा पा रहा है तो हम लोग को देना है आज दें कल दें देना है इसलिए इंगी बिजली देने लिए तियार हो गया है जो साथ जिला कबान छेतर था और हम लोग जो आज पैसे की बात जहाए है आख बेजाग दोनों का बीच में जो मामला उल जहा हुआ था हिसाफ किताब नहीं हो रहा बहुत दिनों से उसका हिसाफ किताब हो जाएगा तो DVC भी रात 12 बजे से कमांड एरिया में बिजली की निर्बाद आपूर्ती करेगी राज सरकार को DVC को कितना देना है तब तक हम लोगोंने चेर्मेन साहब से आगरा किया कि हमारे साथ जिलों में जो रेगुलेशन की समस्या इसका समाधान कर दें अन्हों ने आश्वस्त किया है कि आज राज से रेगुलेशन कर दिया जाए आज 12 बजे रात के बाद से निर्बाद विजली की आपूर्ती साथ जिलों में होगी राज्य के कई जिलों में डीवी सी द्वारा कमांड एरिया में की जा रही बिजली कटोती को लेकर सिक्षा मंत्री ने सीएम हेमन सोरें से बात की थी सीएम के निर्देश के बाद सिक्षा मंत्री जगरनात महतो की अध्यक्षता में ये बैठक आयोजित की गई राची से समाचार प्लस के लिए मईजु दिन की रिपोर्ट